हाई फ्रेंड्स, कम्प्यूटर साइंस की एक क्लास में आपका स्वागत है, मेरा नाम है नियरज और मैं आप भी सामने कम्प्यूटर साइंस से लेटर बहुत से टोपिक एक्स्प्रेंट करता हूं तो आज हम बात करने वाले हैं कुछ प्रोग्रामिंग लेंग्विज की टाइप की बारे में कि हम जब भी प्रोग्रामिंग स्टार्ट करते हैं तो हम कौन-कौन से लेंग्विज हमारे सामने होती हैं और यह कितने प्रकारगी होती हैं तो देखते रहे हैं CS क्लास वैसे तो programming language बहुत जदा होती है लेकिन हम उन सभी programming language को अगर category वाई डिवाइड करें तो ये basically तीन परकार की होती है पहला होता है programming language दूसरा होता है scripting language और तीसरे ही होती हमारी markup language और आज हम इन तीनों के बारे में ही बात करने वाले हैं तो सबसे पहले हम लेते हैं programming language की programming language कोन सी होती है तो जो भी हमारे computer में software बनाते हैं जो software हमरे computer के hardware से काम करवाता है by giving instructions तो वो software हम किसे बनाते हैं programming language से यानि की programming language की दवारा ही हम computer को command देते हैं या फिर इंश्रक्शन देते हैं कोई भी स्पेस्फिक टास्क को परफॉर्म करने के लिए इसके अंदर लॉप्स होते हैं कंडिशन होती हैं ऐसी बहुत सार चीजी हैं जो हम प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के अंदर यूज करते हैं और जो भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज होती है उनको हम हाइवल में लैंग्वज में कंसिर्डर करते हैं और हाइवल लैंग्वेज को जो के gaming नहीं समझ सकता है उसको computer के understanding form में करने के लिए हमें उसको compile करना पढ़ता है जिससे वह machine language में convert हो जाती है और machine language हमारी computer का hardware easily understand कर सकता है तो जितनी भी हमारी programming language है उनको हम directly अपने computer के उपर नहीं चला सकते हैं उसके लिए हमें किसी compiler की जुरूरत पड़ती है अगर हम example की बात करें तो हमारी programming language के अंदर C++, Java, .NET ये सारी ये उनको हमारी programming language के अंदर में आती है और programming language बैसिकली software और हमारी computer के driver बनाने में ही काम आती है इसके बाद बात करते हैं हम scripting language के बारे में तो जो scripting language होती है जैसा कि इसकी नाम से मैं पता लग रहा है, वो script के दवारा हमारी computer से task perform कराती है और जो scripting language होती है वो basically जो programming language है न उसी की एक sub category होती है और ये सब किसी दूसरे program को control करने के लिए भी use की जाती है और scripting language एक language को दूसरे language से connect करती है और ये कभी भी अकेली यानि stand alone काम नहीं कर सकती जो जितने भी हमारी scripting language हैं उनको काम कराने के लिए हमें किसी दूसरी language की भी जरूरत पड़ती है यह कभी भी stand-alone काम नहीं कर सकती और जो scripting language होती है ना उनको भी हमें हमारी machine language के अंदर convert करना पड़ता है लेकिन scripting language को convert करने के लिए हम compiler यूज करने के बज़ए हम interpreter यूज करते हैं जो एक साथ convert ना करके scripting language को one by one यानी line by line ही convert करता है अगर हम example की बात करें तो scripting language के अंदर basically javascript, php, parallel language या फिर python language होती है यह सारे होती है हमारी scripting language और इनका use basically हम website बनाने के लिए use करते हैं तेसरी और last में आती है हमारी markup language तो जो markup language होती है वो scripting language और programming language से completely different होती है इन दोन में कोई similarity नहीं होती और जो markup language होती है वो हमारी data का structure prepare करती है या फिर कोई भी page है हमारा उसका design prepare करती है और एक परकार से हम जो markup language है उनको हम presentation language भी consider करते हैं और जो हमारे markup language होती है उनके अंदर किसी परकार का कोई logic या algorithm apply नहीं होता यह वस हमारे web browser के अंदर जो view है उसको represent करने के लिए ही use होती है अगर हम example की बात करें तो HTML और XML के सबसे ज़्यादा popular example है किसी भी markup language के जो हमारे web browser को यह बताते है कि कोई भी content है हमारा heading है कोई title है या फिर कोई table है उसको हमारे web browser के page के उपर हमें कैसे represent करना है या फिर एक short form में बोले तो जो markup language है वो किसी भी page का या फिर हमारे data का एक format तयार करने के लिए use की जाती है और last में अगर हम इनको एक short form में diagram के रूब में देखें तो जो scripting language है है वो हमारी programming language का यह सब पार्ट है जिसके अंदर जावा स्क्रेप्ट प्यएश्प पैरल या फिर python language होती है और programming language के अंदर हमारी cc++ java.net यह सारे language include होती है और अगर हम हमारे markup language के बारे में बात करें तो यह इन दोनों language से यानि कि हमारी scripting language और programming language से बिलकुल different होती है और इनके अंदर जो इनके example है वो mostly हम xml और html यह दोनों हमारी इसके polar example है हमारी markup language के तो यह तो था हमारे इन basically इन तीनों language के बारे में difference I hope आपको पसंद आया होगा तो इसको लाइक कीजिए अपने फ्रेंट से आप शेयर कीजिए और ऐसे वीडियो कंटिनुर से देखते रहने के लिए हमारी चैनल CS class को सब्सक्राइब करना बिल्गुल ना बोले क्योंकि मैं आपके लिए ऐसी वीडियो लेके आता रहता हूं थांक्यू, ववे नाइस देख